जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं Anand Chauhan एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार teaching with anand chauhan में। कैसे हैं आप सभी? I hope कि दोस्तों आप सभी लोग अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे और दोस्तों आप निरंतर अपनी पढ़ाई को करते होंगे। तो दोस्तों आज हम दोस्तों इसी क्रम में बढ़ने वाले हैं सामान्य ज्ञान की येलो बुक की दोस्तों इकसठवीं क्लास। अभी तक दोस्तों हमारी साठ वीडियोज़ हो चुकी हैं दोस्तों, साठ वीडियोज़ बेहद सरल और शानदार तरीके से दोस्तों हमने कंप्लीट की है। आज हम दोस्तों साठ प्लस एक इकसठवीं वीडियो पर दोस्तों चर्चा करने वाले हैं और आपकी विविध दोस्तों बहुत ही कम समय में अब जल्द ही दोस्तों अंतिम अंतिम छोर पर हम चल रहे हैं दोस्तों विविध की, और विविध आपका दोस्तों जल्द ही कंप्लीट हो जाएगा। दो से तीन वीडियोस और आएंगी जिसमें आपका पूरा का पूरा विविध कंप्लीट होने वाला है। तो दोस्तों एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा जो लोग अभी तक क्लास में नहीं जुड़ पाए हैं। जैसा कि आप सभी को पता, आपकी डेली लाइव रात आठ बजे class teaching with anand chauhan channel पर होती है। तो दोस्तों आप एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी प्यारे दोस्त जल्दी से जल्दी जुड़ जाइएगा और अपनी पढ़ाई को बेहतरीन तरीके से करिएगा। और आप कॉपी पेन साथ रख के बैठिएगा क्योंकि यहाँ पर आपकी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्नों की आज चर्चा होने वाली है। तो बिना देरी किए, बिना बात किए बात करते हैं दोस्तों अपने टॉपिक पर। यदि दोस्तों हम पिछली क्लास की बात करें तो दोस्तों हमने पिछली क्लास में दोस्तों प्रमुख वाद्य यंत्र एवं उनके वादक से यहाँ से दोस्तों आपकी क्लास स्टॉप कर दी थी और कहा था कि जब भी दोस्तों आपकी नेक्स्ट क्लास आएगी तो आपकी यहीं से ये क्लास दोस्तों स्टार्ट हो जाएगी। तो आज एक दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यहाँ से आपके क्वेश्चन जरूर बनते हैं प्रमुख वाद्य यंत्र एवं उनके वादक से। कोई भी एग्जाम हो, चाहे छोटा एग्जाम हो चाहे बड़ा एग्जाम हो, आपके ये सभी एग्जामों में यहाँ से अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हमेशा पूछे जाएंगे। आपको यदि प्रमुख वाद्य यंत्र एवं उनके वादक एक बार आपने अच्छे से देख लिए, पढ़ लिए, सुन लिए तो आपके दोस्तों यहाँ से एग्जाम में आप दो नंबर पक्के करने वाले हैं। एग्जाम में आपको दो नंबर लेने से कोई नहीं रोक पाएगा। तो इस दो नंबर को कवर करने के लिए मेहनत तो दोस्तों करनी ही होगी। तो सबसे पहले बात करेंगे हम दोस्तों सितार की। सितार, सितार के दोस्तों एक वाद्य यंत्र है और इसके वादक कौन-कौन से हैं तो चलिएगा। पहला देखिए पॉइंट दिया गया है उसमें दोस्तों पंडित रविशंकर, विलायत खां, निखिल बनर्जी, विलायत खां, उमाशंकर और शाहिद परवेज। ये विलायत खां दोस्तों दो बार नाम आ गया है, ये एक ही नाम है। अब आपको याद रखना होगा क्योंकि दोस्तों सितार के जो प्रमुख वादक हैं तो ये दोस्तों वो यही हैं। कौन कौन से? पंडित रविशंकर, विलायत खान, निखिल बनर्जी और उमाशंकर और शाहिद परवेज, जिनमें से जिनका नाम दोस्तों एग्जाम में कई बार रिपीट होता रहता है, कई बार दोस्तों पूछा जाता है, तो वो हैं आपके पंडित रविशंकर, विलायत खां और दोस्तों निखिल बनर्जी। ये तीन नाम दोस्तों भूल कर भी मत भूलना, समझ गए ना। ये तीन नाम दोस्तों भूल कर भी मत भूलना। एक बार शाहिद परवेज का भूल जाना, लेकिन ये तीन नाम कैसे भी करके मत भूलना दोस्तों, क्योंकि आपके एग्जाम में जब भी पूछा जाता है कि सितार यंत्र के वादक कौन हैं, तो दोस्तों पंडित रविशंकर, विलायत खां और निखिल बनर्जी, इन तीनों में से आपको किसी न किसी एक व्यक्ति का नाम जरूर देखने को मिलेगा। तो आप दोस्तों याद रख लीजिएगा कौन कौन है सितार के वादक। मैं बार बार रिपीट इसलिए करता हूं ताकि दोस्तों को आपको वीडियो देखते ही देखते याद हो जाए। पंडित रविशंकर, विलायत खान, निखिल बनर्जी, उमाशंकर और शाहिद परवेज। नेक्स्ट है दोस्तों तबला। तबला के वाद्य यंत्र के प्रमुख वादक कौन है दोस्तों? ये आपको जो भी नाम दिखाई दे रहे हैं ये सभी दोस्तों इंपॉर्टेंट है। कौन कौन से? जाकिर हुसैन, अल्लाह रखा खां, लतीफ़ खां, कृष्ण महाराज, गुदई महाराज और किशन महाराज। दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि तबला कई बार आपके एग्जाम में आया है। ये दोस्तों ये तबला बजा के चला जाता है लोगों को। दोस्तों ये तबला जो है ना, ये दोस्तों जाकिर हुसैन और अल्लाह रखा खां, लतीफ़ खां, कृष्ण महाराज, गुदई महाराज और किशन महाराज, ये सभी दोस्तों तबला यंत्र के वादक हैं। अब आप लोगों को दोस्तों बता दूं, जो ये कृष्ण महाराज हैं और ये किशन महाराज हैं, ये दोस्तों आपके दोनों अलग-अलग हैं। तो भी याद रख सकते हो, जो भगवान कृष्ण हैं वो तबला बजाते थे, हालांकि वो तो बांसुरी बजाते थे। अब आप कहोगे कि सर वो तो बांसुरी बजाते थे, तबला थोड़ी बजाते थे। लेकिन आपको क्या करना है, हमें तो भैया याद करना है कि एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए और बस हमारा काम हो जाए। तो बस आपको बस तो माइंड में फेयर लानी है कि हाँ भगवान कृष्ण तबला बजाते थे, बस आपको इतनी फेयर लानी है, ठीक है। तो कृष्ण महाराज हो गए आपके, और कृष्ण को हम किशन कन्हैया भी बोलते हैं ना, कृष्ण और किशन बात एक ही है ना। तो जैसे किशन महाराज हैं ठीक वैसे ही कृष्ण महाराज जी हैं। और जाकिर हुसैन का नाम याद रखिएगा, गुदई महाराज को याद मत भूलिएगा, और अल्लाह रखा खां और लतीफ़ खां, ये सभी दोस्तों आपको नाम याद रखने होंगे। तो तबला के कौन कौन से यंत्र वादक हैं? जाकिर हुसैन, अल्लाह रखा खां, लतीफ़ खां, कृष्ण महाराज, गुदई महाराज और किशन महाराज। अगला है दोस्तों बांसुरी। बांसुरी के कौन है दोस्तों? हरि प्रसाद चौरसिया, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। पन्नालाल घोष, राजेंद्र कुलकर्णी और एन नीला। दोस्तों हरि, हरि किसको बोलते हैं? भगवान विष्णु को। और भगवान विष्णु कौन है? किसके अवतार है? श्री कृष्ण जो है ना, वो भगवान विष्णु की अवतार तो है ना श्री कृष्ण। तो दोस्तों हरि बोलते हैं ना, तो हरि है तो कृष्ण ही, क्योंकि भाई नाम तो अनेक हैं लेकिन रूप एक है, और उनके अनेक रूप भी हैं। ऐसे नहीं कि नाम तो अनेक हैं और वैसे हैं तो एक, और उनके रूप भी अनेक हैं और नाम भी अनेक हैं। तो हरि भगवान विष्णु को बोलते हैं। भगवान विष्णु कौन है? भगवान कृष्ण है। तो कृष्ण भगवान क्या बजाते थे? बांसुरी बजाते थे ना। वो तो तबला आपको दोस्तों याद करवाने के लिए ट्रिक बता दी थी कि आप याद रख पाएँ। और इसमें क्या है, इसमें बिल्कुल सही बात है कि हरि, हरि प्रसाद चौरसिया, तो सीधी सी बात है भाई। और भगवान जो श्री कृष्ण थे वो कैसे थे दोस्तों? हरि, हरि यानी कि वो बांसुरी बजाते थे, तो आप याद रख सकते हो हरि प्रसाद चौरसिया। पन्नालाल घोष ये भी बांसुरी वादक हैं। राजेंद्र कुलकर्णी और दोस्तों एन नीला, ये क्या है? एन नीला। एन नीला को आप कैसे याद रख सकते हो? जो आपने देखा होगा, जो कार्टून देखते हो ना, जो कार्टून आता है टीवी में हम लोग देखते हैं, जो लिटिल कृष्णा हुआ, लिटिल कृष्णा टू है, ये कुछ कार्टून के पार्ट हैं। तो उसमें आप कृष्ण भगवान को देखेंगे तो वो दोस्तों नीले रंग के दिखाई देंगे आपको। कैसे दिखाई देंगे? नीले रंग के दोस्तों दिखाई देंगे। जबकि भगवान कृष्ण है कैसे दोस्तों? सांवल है ना, सांवलिया है ना। तो आपको क्या है, आपको इसको टीवी से डिनोट कर देना है कि हम टीवी में जब भी भगवान कृष्ण को देखते हैं वो नीले दिखाई देते हैं। तो नीले से दोस्तों एन नीला, आप ये नाम याद रख सकते हो ना। ट्रिक कैसी लगी तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट है दोस्तों आपका सहनाई। सहनाई के दोस्तों वादक कौन है? बिस्मिल्लाह खान, अली अहमद हुसैन खान और दोस्तों दयाशंकर। ये दोस्तों तीन नाम है, तो तीन नाम तो आप आसानी से याद याद रख सकते हो। शहनाई के वादक बिस्मिल्लाह खान, अली अहमद हुसैन खान और दयाशंकर। नेक्स्ट है आपका सरोद। सरोद के कौन है दोस्तों? अमजद अली खान, अली अकबर खान, विश्वजीत राय चौधरी और जरीन दारूवाला। ये कौन है दोस्तों? ये आपके सरोद वाद्य यंत्र के वादक हैं। अमजद अली खान, अली अकबर खान, विश्वजीत राय चौधरी और दोस्तों जरीन दारूवाला। तो आप दोस्तों ये तीन नाम आसानी से याद रख सकते हो। वायलिन, वायलिन का दोस्तों कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। टी एन कृष्णन और doctor N Rajan, L Subramaniam और संगीता राजन। संगीता राजन तो याद रख सकते हो। और संगीता राजन का नाम याद रखने के लिए सबसे अच्छी ट्रिक ये है कि वायलिन क्या है दोस्तों? एक संगीत वाद्य यंत्र है दोस्तों, संगीत वाद्य यंत्र है ना, तो संगीत से बनाएंगे संगीता, तो वायलिन जब भी आए तो समझ लेना संगीता का नाम आ गया, ठीक है। T N Krishnan, T N Krishnan जो है और डॉक्टर एन राजन, तो ये आपके कौन से वाद्य यंत्र के वादक हैं? वायलिन के। अब नेक्स्ट है आपका वीणा। वीणा जो है, जो सरस्वती माता के पास आपने देखी होगी, जो सरस्वती माता बजाती है वो क्या है? वो वीणा होती है, जिनको हम वीणा वादनी भी बोलते हैं, हंस वाहिनी वीणा वादनी। तो वीणा के दोस्तों जो वाद्ययंत्र वादक हैं वो है आपके एस बालचंद्रन और बदरुद्दीन डांगर। बदरुद्दीन डांगर, ये आपको दो नाम याद रखने होंगे, बदरुद्दीन डांगर और एस बालचंद्रन का, ये दोस्तों वीणा वादक हैं। संतूर शिव कुमार शर्मा और भजन सुपारी, ये भी दोस्तों आपके दो नाम याद रखने हैं, क्योंकि यहाँ से आपको ये दो नाम दो नंबर दिला सकते हैं। तो शिव कुमार शर्मा और भजन सुपारी आपके संतूर वादक हैं। सारंगी, सारंगी के उस्ताद बिंदु खान, माधव प्रसाद वजीर खान, ये तीनों ये दोस्तों सारंगी के हैं। कहाँ के हैं? सारंगी वाद्य यंत्र के वादक हैं उस्ताद बिंदु खान, माधव प्रसाद और वजीर खान। मृदंग, जिसको दोस्तों हम ढोलक बोलते हैं, टीवी गोपाल कृष्णन, ठाकुर भीकम सिंह, डॉक्टर जगदीश सिंह, ये कौन है दोस्तों? ये मृदंग वाद्य यंत्र के वादक हैं, ढोलक के वादक हैं। गिटार, गिटार के कौन हैं? विश्व मोहन भट्ट और प्रभूषण काबड़ा। प्रभूषण काबड़ा और विश्व मोहन भट्ट, ये आपके दोस्तों गिटार यंत्र के वादक हैं। क्लियर? उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को यहाँ तक की बातें समझ में आ चुकी होंगी। अगला है दोस्तों हारमोनियम। हारमोनियम के दोस्तों हैं अप्पा जुलगांवकर और भूरेलाल खान।
हारमोनियम के हैं अप्पा जुलगांवकर और भूरेलाल खान और रुद्रवीणा के हैं असद अली खान, उस्ताद सादिक अली खान। असद अली खान और उस्ताद सादिक अली खान ये दोस्तों आपके रुद्रवीणा के हैं। क्लियर। अब यहाँ से दोस्तों हमारा नया पॉइंट स्टार्ट होता है जिसमें हम बात करेंगे विश्व प्रसिद्ध चित्र एवं उनके चित्रकार। जो आप लोगों ने दोस्तों विश्व में प्रसिद्ध चित्र देखे होंगे उनको चित्रकार कौन कौन है, उनके जो चित्रकार है, उनका डिजाइनकार है वो कौन है, इस पर भी चर्चा करते हैं क्योंकि यहाँ से भी आपके एग्जाम में दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है। बात करते हैं दोस्तों बाज की। बाज एक चित्र बना हुआ है तो उसके चित्रकार कौन है? उस्ताद मंसूर। शेष फूल, शेष फूल के चित्रकार हैं दोस्तों विशन दास। नारी और भारत माता के चित्रकार हैं रविंद्रनाथ टैगोर। उड़ीसा की एक दुकान के चित्रकार कौन है? नंदलाल बसु। स्क्रीनशॉट ले लें दोस्तों, काफ़ी आप लोगों को यहाँ पे नए क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, नए पार्ट्स दोस्तों देखने को मिलेंगे जो कि आपके अक्सर नई आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं में दोस्तों देखने को मिलेंगे। तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लेंगे और इनका रिवीजन जरूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों the last supper. The last supper के दोस्तों चित्रकार के कौन है? लियोनार्डो दा विंसी चित्रकार है। The last judgement Michelangelo. The last judgement चित्र के कौन है चित्रकार? Michelangelo. क्लियर, यहाँ तक की बातें आपको दोस्तों समझ में आ चुकी होंगी। नेक्स्ट है दोस्तों शकुंतला वियोग। शकुंतला वियोग के दोस्तों चित्रकार कौन है? राज रवि वर्मा। राज रवि वर्मा जो है वो दोस्तों शकुंतला वियोग के चित्रकार हैं। ढोलकिया के चित्रकार कौन है दोस्तों? मकबूल फिदा हुसैन। ढोलकिया के चित्रकार कौन है दोस्तों? मकबूल फिदा हुसैन। मोनालिसा, मोनालिसा के दोस्तों जो चित्रकार है वो कौन है? Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci वो मोनालिसा की जो की जो पेंटिंग बनाई थी वो किसने बनाई थी? लियोनार्डो दा विंसी ने। माँ मैडोना, मैडोना के दोस्तों चित्रकार कौन है? राफेल है। ये बहुत ही दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दो, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भूल मत जाना दोस्तों, याद रख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट लगा के लिख लीजिएगा। मोनालिसा के चित्रकार Leonardo da Vinci, the Madonna के के जो चित्रकार हैं वो हैं दोस्तों आपके राफेल। नेक्स्ट है आपका काला घोड़ा। काला घोड़ा के दोस्तों चित्रकार कौन है? यामिनी राय हैं। नींबू बेचने वाला के चित्रकार कौन है? अमृता शेरगिल हैं। प्रतीक्षा के प्रतीक्षा के चित्रकार हैं क्षितींद्र मजूमदार। और रूठी नायिका के चित्रकार हैं ईश्वर प्रसाद वर्मा। और अभिसारिका के दोस्तों चित्रकार हैं अवनींद्र नाथ ठाकुर। अवनींद्र नाथ ठाकुर जो हैं दोस्तों वो अभिसारिका के चित्रकार हैं। नेक्स्ट दोस्तों ऋतु श्रृंगार। ऋतु श्रृंगार के दोस्तों जो चित्रकार हैं वो हैं आपके नंदलाल बोस। और गुमसुम लड़की के चित्रकार हैं भवेश सान्याल। और घोड़ा आदमी के चित्रकार हैं मकबूल फिदा हुसैन। एक दोस्तों यहाँ पे पॉइंट नोट करके दिया गया, आप लोगों भी को भी ये दोस्तों नोट कर लेना है अपनी कॉपी में कि बाघ की गुफाएं दोस्तों मध्य प्रदेश राज्य में स्थित हैं, जिनकी संख्या नौ है और राजा रवि वर्मा चित्रकला के क्षेत्र में ये प्रसिद्ध हैं। मध्य प्रदेश में दोस्तों आपकी जो है बाघों की गुफाएं स्थित हैं, जहाँ पे राजा रवि वर्मा के द्वारा चित्रकला के क्षेत्र में वो फेमस है।
नेक्स्ट है दोस्तों भारत के प्रमुख त्यौहार। भारत के दोस्तों कौन कौन से प्रमुख त्यौहार हैं और वो दोस्तों किस राज्य में मनाए जाते हैं, यहाँ से आपके एग्जाम में सौ नहीं दोस्तों पूरे दो सौ परसेंट क्वेश्चन पूछा जाता है। कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो आपके सभी एग्जामों में दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो एक बार सभी पर दो जल्दी से वीडियो को शेयर कर देंगे। बहुत ही कम लोग दोस्तों इस क्लास में जुड़े हुए हैं। पहले तो दोस्तों आप लोग वीडियो को शेयर कीजिएगा, वीडियो को शेयर करेंगे सभी पर दोस्त, जल्दी से फटाफट शेयर कर दीजिएगा सभी लोग। चलिए बात करते हैं दोस्तों ओणम। ओणम दोस्तों जो है आपका वो किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है या किस राज्य में दोस्तों यह त्यौहार मनाया जाता है? तो याद रखिएगा दोस्तों जो ओणम है ये आपका दोस्तों केरल राज्य में मनाया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों पोंगल, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ये ऐसा इसमें से ऐसा कोई भी ऐसा त्यौहार नहीं है ना दोस्तों जो आपके एग्जाम में ना पूछा गया हो। तो आप कहेंगे सर ये तो इंपॉर्टेंट कौन सा है, तो भाई ये सभी इंपॉर्टेंट है। यदि आपको सभी याद हो गए ना तो यहाँ से आपके दो नंबर पक्के जरूर हो जाएंगे दोस्तों, क्योंकि ऐसा इसमें कोई पॉइंट नहीं है जो आपके दोस्तों एग्जाम में ना आया हो। प्रैक्टिस सेट उठा के देखिएगा, कोई ना कोई तो आपको मिल ही जाएगा। पोंगल दोस्तों आपको याद रखना है, बहुत ही सरल है और इंपॉर्टेंट है, ये आपका तमिलनाडु में मनाया जाता है। लोहड़ी दोस्तों सभी लोग जानते होंगे कि लोहड़ी कहाँ मनाई जाती है दोस्तों, पंजाब में मनाई जाती है। कहाँ पे मनाई जाती है? पंजाब में मनाई जाती है। पुरी, पुरी कहाँ पे दोस्तों? उड़ीसा में स्थित है। तो दोस्तों पुरी में रथ का त्यौहार मनाया जाता है जो कि आपके उड़ीसा में मनाया जाता है। पुष्कर मेला सभी लोग जानते हैं, पुष्कर कहाँ पे स्थित है? राजस्थान में स्थित है। तो पुष्कर मेला कहाँ लगेगा ना, तो राजस्थान में ही लगेगा। ज्वालामुखी मेला, ज्वालामुखी मेला जो है दोस्तों ये आपका हिमाचल प्रदेश में लगा है। कहाँ पे लगता है दोस्तों? हिमाचल प्रदेश में। कंस मेला, कंस मेला दोस्तों ये आपका यूपी उत्तर प्रदेश में लगता है दोस्तों। कंस मेला जो है दोस्तों ये आपके उत्तर प्रदेश राज्य में लगता है। नेक्स्ट है दोस्तों पूरम त्यौहार। पूरम त्यौहार जो है दोस्तों वो आपका केरल का प्रमुख त्यौहार है। कहाँ का है दोस्तों? केरल का। छठ पूजा, छठ पूजा दोस्तों बिहार का, बिहार का दोस्तों प्रमुख त्यौहार है। वैसाखी ये भी दोस्तों आपका पंजाब का प्रमुख त्यौहार है। दुर्गा पूजा जो आपका पश्चिम बंगाल का दोस्तों प्रमुख त्यौहार है। बिहू इंपॉर्टेंट लगाएंगे दोस्तों, या हालांकि सभी इंपॉर्टेंट हैं। बिहू आपका असम में मनाया जाता है। कहाँ पे दोस्तों? असम में मनाया जाता है। क्लियर? चलिए स्क्रीनशॉट लेते रहें। गणेशोत्सव जो कि गणेश चतुर्थी के दिन सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में दोस्तों मनाया जाता है। विठोबा त्यौहार ये आपका भी महाराष्ट्र में ही मनाया जाता है। और माघ मेला दोस्तों आपका ये राजस्थान में मनाया जाता है। क्लियर? याद रख पाएंगे दोस्तों, बिल्कुल छोटे छोटे पॉइंट हैं दोस्तों और बहुत ही कम त्यौहार हैं, बस आपको इतने ही याद रखने हैं दोस्तों। अगला है दोस्तों कुंभ मेला। कुंभ मेला दोस्तों आपका कहाँ कहाँ पे लगता है दोस्तों? तो देखिएगा कुंभ मेला आपका नासिक महाराष्ट्र में लगता है, उज्जैन मध्य प्रदेश में, इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में तथा हरिद्वार में लगता है। और यह दोस्तों प्रत्येक बारह वर्ष के बाद महाकुंभ तथा प्रत्येक तीसरे वर्ष बाद अर्ध महाकुंभ का आयोजन किया जाता है।
दोस्तों एक होता है आपका महाकुंभ और एक होता है आपका अर्ध महाकुंभ। अर्ध महाकुंभ जो होता है दोस्तों वो आपका प्रत्येक तीसरे वर्ष बाद इसका आयोजन होता है, और लेकिन जो महाकुंभ लगता है वो दोस्तों बारह वर्ष में एक बार लगता है, बारह वर्ष बाद ही लगता है दोस्तों। जो बारह वर्ष, हर बारह वर्ष साल बाद दोस्तों एक महाकुंभ का दोस्तों आयोजन किया जाता है। क्लियर? उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को यहाँ तक की बातें समझ में आ चुकी होगी। तो अगले पॉइंट को चलते हैं दोस्तों। अगला नया पॉइंट यहाँ से हमारा स्टार्ट होता है रेडियो दूरदर्शन एवं फिल्म के बारे में। दूरसंचार, रेडियो दूरदर्शन एवं फिल्म के बारे में यहाँ से हम चर्चा करते हैं कि रेडियो दूरदर्शन का प्रारंभ कब हुआ, कौन से फिल्म कब बनी, क्या कैसे, इसकी सारी चर्चा दोस्तों आपकी इस वीडियो में होने वाली है। तो बात करते हैं दोस्तों सबसे पहले पॉइंट की कि आकाशवाणी ने अपने मूल नाम इंडियन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी से काम करना 1927 में दोस्तों प्रारंभ किया था। दोस्तों यदि आपका एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि आकाशवाणी ने अपने मूल नाम इंडियन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी का काम करना कब से प्रारंभ किया था, तो आपका दोस्तों जवाब हो जाएगा 1927 में। ऐसा भी अपोजिट क्वेश्चन पूछा कि आकाशवाणी ने अपना मूल नाम क्या रखा था या आकाशवाणी का मूल नाम क्या है, तो इंडियन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी। क्लियर, याद रख पाएंगे दोस्तों। चलिए, भारत में रेडियो प्रसारण का इतिहास 1927 में बम्बई और कलकत्ता में दो गैर सरकारी ट्रांसमीटरों की स्थापना से शुरू हुआ। आप सभी लोग जानते हैं दोस्तों कि ब्रॉडकास्टिंग जो आकाशवाणी कंपनी है ये आपकी उन्नीस सौ सत्ताईस में प्रारंभ हुई थी। तो यह दोस्तों रेडियो प्रसारण जो है आपका उन्नीस सौ सत्ताईस से बम्बई और कलकत्ता में दो गैर सरकारी ट्रांसमीटरों की स्थापना से स्टार्ट हुआ था। अगला है 1936 में इसका नाम दोस्तों बदल दिया गया, जिसमें इसका नाम बदलकर ऑल इंडिया रेडियो क्या कर दिया गया, ए आई आर क्या कर दिया था, एयर कर दिया था दोस्तों, ऑल इंडिया रेडियो कर दिया गया। और उन्नीस सौ सत्तावन में इसे आकाशवाणी कहा जाने लगा, जो वर्तमान में इसका नाम है। यदि हम वर्तमान में यदि बात करें तो वर्तमान में दोस्तों ऑल इंडिया रेडियो का नाम क्या है दोस्तों, आकाशवाणी। भारत का प्रथम दूरदर्शन केंद्र दोस्तों 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को नई दिल्ली में स्थापित किया गया था। कब किया गया था दोस्तों, 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को। उन्नीस सौ सत्तावन को इसको दोस्तों आकाशवाणी कहा जाने लगा। आपके एग्जाम में दोस्तों एग्जामिनर बहुत चालाक होता है, क्वेश्चन पूछता है कि ऑल इंडिया रेडियो का, ऑल इंडिया रेडियो को आकाशवाणी कब से कहा जाने लगा, तो आपको याद रखना होगा उन्नीस सौ सत्तावन से। और भारत का प्रथम दूरदर्शन केंद्र कहाँ पर स्थापित किया गया, दिल्ली में। कब स्थापित किया गया, पंद्रह सितंबर पंद्रह उन्नीस सौ उनसठ को। तो आपको दोस्तों ऐसे ही अपने मन में क्वेश्चन बनाने हैं, क्योंकि एग्जाम में दोस्तों ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ऐसे ही एग्जामिनर दोस्तों क्वेश्चन उठा के पूछता है। नेक्स्ट है 1912 में राजा हरिश्चंद्र नामक मूक फिल्म बनाई गई थी। तो दोस्तों आपसे पूछा जाता है भारत की पहली मूक फिल्म, तो आपका जवाब हो जाएगा राजा हरिश्चंद्र। और दोस्तों 1931 में बोलती हुई फिल्म, तो सभी लोग जानते हैं आलम आरा।
यह दोस्तों प्रथम भारतीय बोलती हुई फिल्म थी आलम आरा, जिसके निर्माता दोस्तों अंद्रेसियर ईरानी, आंद्रेसर ईरानी थे, जिन्होंने जो कि आलम आरा नामक फिल्म के दोस्तों भारत की जो पहली बोलती फिल्म कही जाती है उसके दोस्तों ये निर्माता थे अंद्रेसियर ईरानी। भारत में सबसे पहले निर्मित रंगीन चलचित्र कौन सा था? तो वो था आपका मुगल ए आजम। मुगल ए आजम दोस्तों ये आपकी रंगीन चलचित्र था और फिल्म गांधी ने महात्मा गांधी की भूमिका बेन किंग्सले ने निभाई थी। दोस्तों एक मूवी का नाम है गांधी, तो जो गांधी हैं उस मूवी में महात्मा गांधी की भूमिका निभाने वाले कौन हैं? बेन किंग्सले। बेन किंग्सले ने महात्मा गांधी की भूमिका उसमें निभाई है। नेक्स्ट, अब यहाँ से दोस्तों हमारा नया एक पॉइंट स्टार्ट होता है, भारत में प्रथम महिला। काफ़ी बड़ा पॉइंट है तो इसको जरूर देखिएगा, यहाँ से भी आपके क्वेश्चन बनने की संभावना रहती है। बिल्कुल इजी को इजी पॉइंट है दोस्तों। आप लोगों के पास यदि लूसेंट है, यदि आपने थोड़ा बहुत भी पढ़ा होगा ना, तो आप दोस्तों इसमें आसानी से इसके जवाब आप दे पाएंगे। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं दोस्तों कि कौन सी ऐसी महिला हैं जिस जिनको भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति के नाम से जाना जाता है। तो पहला पॉइंट है दोस्तों, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन है? सभी को पता है, प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। नेक्स्ट, भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री, सभी को पता होगा, इंदिरा गांधी। भारत की प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन सा पूछा गया दोस्तों? लोकसभा अध्यक्ष पूछा गया, तो भारत की प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष हैं मीरा कुमार। कौन है दोस्तों? मीरा कुमार। भारत की प्रथम महिला सांसद, भारत की प्रथम महिला सांसद कौन है? तो वो है आपकी राधाबाई सुब्बारायन। राधाबाई सुब्बारायन ये भारत की प्रथम महिला सांसद रही हैं। क्लियर। चलिए अगला है दोस्तों आपका भारत की प्रथम महिला राज्यपाल, सभी लोग जानते हैं सरोजनी नायडू, जो कि उत्तर प्रदेश की राज्यपाल रह चुकी हैं। भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री, ये भी आपकी जो है वो है सुचेता कृपलानी, उत्तर प्रदेश की दोस्तों मुख्यमंत्री रह चुकी हैं। नेक्स्ट है संघ लोक सेवा आयोग की प्रथम महिला अध्यक्ष, यूपीएससी की जो प्रथम महिला अध्यक्ष हैं वो हैं रोज मिलियन मैथ्यू। रोज मिलियन मैथ्यू जो हैं वो आपकी संघ लोक सेवा आयोग की प्रथम महिला अध्यक्ष हैं। भारत की प्रथम महिला शासिका, ऐसी कौन सी भारत की प्रथम महिला शासिका है जिसने शासन किया हो? तो वो है आपके रजिया सुल्तान। भारत की प्रथम महिला आईएएस, आईएएस कौन है? अन्ना जॉर्ज, जो कि प्रथम भारत की ऐसी महिला हैं जो कि दोस्तों आईएएस अधिकारी बनी थी। भारत की प्रथम महिला आईपीएस अधिकारी जो आईपीएस ऑफिसर बनी थी वो कौन है? किरण बेदी। ये आपकी भारत की प्रथम महिला आईपीएस ऑफिसर है किरण बेदी। अगला है आपका प्रथम महिला केंद्रीय मंत्री। प्रथम महिला केंद्रीय मंत्री कौन है? वो है राजकुमारी अमृता कौर। राजकुमारी अमृता कौर भारत की प्रथम महिला केंद्रीय मंत्री हैं। प्रथम महिला कांग्रेस अध्यक्ष, कांग्रेस की प्रथम महिला कांग्रेस अध्यक्ष कौन रही हैं? तो 1917 में एनी बेसेंट।
सुप्रीम कोर्ट की प्रथम महिला न्यायाधीश, सुप्रीम कोर्ट की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? फातिमा बीबी। फातिमा बीबी जो है दोस्तों वो सुप्रीम कोर्ट की प्रथम महिला न्यायाधीश महिला न्यायाधीश रही हैं। क्लियर? चलिए, उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को हमारे द्वारा कही गई सारी बातें समझ में आ रही होंगी और आपको दोस्तों ये पॉइंट भी दोस्तों याद हो रहे होंगे। कुछ ना कुछ तो आपको दोस्तों समझ में आ ही रहा होगा, कुछ ना कुछ तो याद हो ही रहा होगा। तो स्क्रीनशॉट लेते रहें, नोट्स बनाते रहें और उनका रिवीजन करेंगे तो आपको दोस्तों सब कुछ याद हो जाएगा। नेक्स्ट है उच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश, तो वो है आपकी लीला सेठ, जो कि हिमाचल प्रदेश के उच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश रही हैं। देश की प्रथम महिला सत्र न्यायाधीश अन्ना चांडी रही है, जो कि केरल की महिला सत्र न्यायाधीश रही हैं। अशोक चक्र पाने वाली पहली महिला दोस्तों, अशोक चक्र पाने वाली महिला जो वो है नीरजा भनोट। नीरजा भनोट अशोक चक्र पाने वाली पहली प्रथम महिला है। संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रथम महिला भारतीय अम्बेसडर राजदूत जिसको बोलते हैं वो है विजय लक्ष्मी पंडित। विजय लक्ष्मी पंडित संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रथम महिला भारतीय राजदूत हैं। इंग्लिश चैनल पार करने वाली पहली भारतीय महिला तो वो है आरती शाह। आरती शाह जो है वो इंग्लिश चैनल पार करने वाली पहली भारतीय महिला हैं। नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? वो हैं मदर टेरेसा। सभी लोग जानते हैं जिनको उन्नीस सौ उन्यासी में मदर टेरेसा को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला, ऐसी कौन सी प्रथम भारतीय महिला है जो दोस्तों माउंट एवरेस्ट पर सबसे पहले चढ़ी थी? तो वो है आपकी बछेंद्री पाल। बछेंद्री पाल जो है वो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला हैं। माउंट एवरेस्ट पर लगातार दो बार चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला तो वो है संतोष यादव। संतोष यादव जो है वो माउंट एवरेस्ट पर लगातार दो बार चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला हैं। मिस वर्ल्ड बनने वाली प्रथम भारतीय महिला रीता फारिया। मिस वर्ल्ड बनने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? वो है रीता फारिया, जिनको उन्नीस सौ छियासठ में दोस्तों मिस वर्ल्ड बनने का अवार्ड दिया गया। मिस यूनिवर्स बनने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? वो है सुष्मिता सेन, जिनको उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ चौरानवे में मिस यूनिवर्स का खिताब अपने नाम किया। भारत रत्न से सम्मानित प्रथम महिला भारतीय महिला कौन है? तो वो है इंदिरा गांधी, जो कि जो कि प्रधानमंत्री भी रही हैं रही हैं भारत की। ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली, ये आपके दोस्तों हिंदी के एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली भारतीय महिला कौन रही हैं? तो आशा पूर्णा देवी। और ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? सभी को पता है, साहित्य क्षेत्र में। अर्जुन पुरस्कार प्राप्त करने वाली भारतीय महिला तो वो है एन लम, एन लमन, लम्सडेन। एन लम्सडेन जो है वो अर्जुन पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला हैं। ओलंपिक में पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला तो वो है कर्णम मल्लेश्वरी। कर्णम मल्लेश्वरी जो है दोस्तों वो ओलंपिक में पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला हैं। वायुसेना में प्रथम भारतीय पायलट महिला, दोस्तों एयरफोर्स में प्रथम भारतीय महिला पायलट कौन है? तो वो है हरिता कौर दयाल। प्रथम महिला लेफ्टिनेंट जनरल, कौन सी जो प्रथम महिला है जो आर्मी में दोस्तों लेफ्टिनेंट जनरल रही हैं? तो पुनीत अरोड़ा। नेक्स्ट है आपका अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम भारतीय महिला, सभी लोग जानते हैं कल्पना चावला रही हैं। ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला भानु अथैया। भानु अथैया जो है दोस्तों ये ऑस्कर पुरस्कार प्राप्त कर, करने वाली प्रथम भारतीय महिला है। दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाली प्रथम महिला कौन है? रीना कौशल, जो कि दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाली प्रथम महिला हैं रीना कौशल। नेक्स्ट, उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को यहाँ तक की बातें समझ में आई होंगी। अगला है आपका, अगला है दोस्तों सात समुद्र तैरकर पार करने वाली प्रथम महिला, जिन्होंने दोस्तों सात समुद्र तैरकर पार किए हैं, तो वो है आपकी बुला चौधरी। बुला चौधरी जो है दोस्तों ये सात समुद्र तैरकर पार करने वाली महिला हैं। राज्यसभा के लिए नामांकित होने वाली प्रथम अभिनेत्री नरगिस दत्त। ये नरगिस दत्त जो दोस्तों एक राज्यसभा के लिए इन्हें नामांकित किया गया था, जो कि एक प्रथम अभिनेत्री के पद पर इन्हें दोस्तों रखा गया था नरगिस दत्त को। नेक्स्ट है दोस्तों भारतीय सिनेमा की प्रथम भारतीय अभिनेत्री, जो भारतीय सिनेमा है, भारतीय फिल्म क्षेत्र है, उसकी प्रथम भारतीय अभिनेत्री कौन रही है? तो वह रही है देविका रानी। देविका रानी दोस्तों भारतीय सिनेमा की प्रथम महिला अभिनेत्री रही हैं। प्रथम महिला विदेश सचिव, प्रथम महिला विदेश सचिव कौन रही है? चोकला अय्यर। चोकला अय्यर को दोस्तों प्रथम महिला विदेश सचिव का दर्जा दिया गया, या विदेश सचिव रही हैं। ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाली प्रथम भारतीय महिला मैरी लीला राव। मैरी लीला राव का नाम दोस्तों कई बार एग्जाम में आया है। ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाली प्रथम भारतीय महिला। क्लियर। चलिए, साहित्य अकादमी पुरस्कार जिताने वाला जी सॉरी जिताने वाली प्रथम भारतीय महिला साहित्य अकादमी, तो वो रही अमृता प्रीतम, जिन्होंने दोस्तों साहित्य क्षेत्र में साहित्य अकादमी पुरस्कार जिताने वाली प्रथम महिला रही हैं। राज्यसभा की प्रथम महिला उपसभापति नजमा हेपतुल्ला, जो नजमा हेपतुल्ला है दोस्तों ये राज्यसभा की प्रथम महिला उपसभापति हैं। कौन है दोस्तों? राज्यसभा की प्रथम महिला उपसभापति हैं नजमा हेपतुल्ला। नेक्स्ट, ओलंपिक की जिम्नास्टिक प्रतियोगिता में क्वालिफाई करने वाली महिला। दोस्तों आपके एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कि कौन से खिलाड़ी किस खेल से संबंधित हैं, तो दोस्तों आपके एग्जाम में कभी-कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जिम्नास्टिक का संबंध किससे है, तो वो आपका जवाब हो जाएगा दीपा कर्माकर से। याद रखिएगा जिम्नास्टिक का संबंध किससे है? दीपा कर्माकर से, जिन्हें दोस्तों ओलंपिक में जिम्नास्टिक प्रतियोगिता को क्वालिफाई करने वाली पहली दोस्तों महिला रही हैं। नेक्स्ट है अंटार्कटिका। अंटार्कटिका पर जाने वाली प्रथम महिला कौन है? मेहर मूसा। मेहर मूसा जो है दोस्तों ये अंटार्कटिका पर जाने वाली प्रथम महिला हैं। ओलंपिक में मुक्केबाजी में कांस्य पदक जीतने वाली प्रथम महिला, जिन्हें उन्होंने दोस्तों कांस्य पदक पहले जीता था, तो वो है मैरी कॉम, जिनको दोस्तों सुपर मॉम के नाम से भी जाना जाता है, सुपर मॉम मैरी कॉम।
नेक्स्ट है आपका ओलंपिक में कुश्ती में कांस्य पदक जीतने वाली प्रथम महिला। ओलंपिक में कुश्ती में, तो कुश्ती में कांस्य पदक जीतने वाली महिला है साक्षी मलिक। ओलंपिक में बैडमिंटन में रजत पदक जीतने वाली प्रथम महिला कौन है? पीवी सिंधु, जिन्होंने दोस्तों सिल्वर मेडल का खिताब अपने नाम किया था। और आप सभी लोग जानते हैं जो पीवी सिंधु हैं इनका संबंध किस खेल से है? बैडमिंटन से है। और ये ओलंपिक में बैडमिंटन में रजत पदक जीतने वाली प्रथम महिला भी हैं। ओलंपिक में बैडमिंटन में कांस्य पदक जीतने वाली प्रथम महिला हैं तो वो हैं साइना नेहवाल। साइना नेहवाल जो है ये ओलंपिक में बैडमिंटन में कांस्य पदक जीतने वाली प्रथम महिला हैं। साहित्य अकादमी पुरस्कार जिताने वाली, ये आपका रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों। कौन सा रिपीट क्वेश्चन है दोस्तों आपका? ये जो कि है अमृता प्रीतम, अभी दोस्तों आपको पढ़ के आए हैं। राज्यसभा की प्रथम महिला महासचिव, राज्यसभा की प्रथम महिला महासचिव कौन है? V S Ramadevi. V S Ramadevi Rajya Sabha की प्रथम महिला महासचिव हैं। एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम महिला, जो आपके एशियाई खेल होते हैं उनमें स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम महिला कौन है? कमलजीत सिंधु। कमलजीत सिंधु जो है दोस्तों वो एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम महिला रही हैं। दोस्तों एक क्वेश्चन और आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि भारत की प्रथम थ्री डी फिल्म कौन सी थी? भारत की प्रथम थ्री डी फिल्म, यदि दोस्तों आपसे पूछा जाए कि थ्री डी फिल्म कौन सी, तो वो थी आपकी माय डियर कुट्टी चेतन। याद रखेंगे, ये आपके एग्जाम में दोस्तों आया हुआ प्रश्न है इसलिए बताया हूँ, माय डियर कुट्टी चेतन, इसको याद रख पाएंगे दोस्तों, my dear Kutti Chethan, my dear Kutti Chethan, ये दोस्तों आपकी जो है थ्री डी फिल्म है। कौन सी थ्री डी फिल्म है दोस्तों? माय डियर कुट्टी चेतन। याद रख पाएंगे तो इस बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप लोग, यदि आपको ऑलरेडी पहले से पता हो तो कोई दिक्कत नहीं, तो आप आसानी से इसको याद रखेंगे। अगला पॉइंट है दोस्तों भारत में प्रथम पुरुष। अभी तक दोस्तों हमने पढ़ी थी भारत में प्रथम महिला, तो आज की जो क्लास है दोस्तों यहीं तक रखेंगे और नेक्स्ट क्लास में हम चर्चा करेंगे दोस्तों भारत में प्रथम पुरुष के बारे में और भारत में प्रथम अन्न के बारे में, भारत के प्रथम अन्न के बारे में। तो दोस्तों आज की जो हम ये क्लास है यहीं तक रखेंगे और कल की क्लास में दोस्तों भारत में प्रथम पुरुष, यहीं से दोस्तों आपकी क्लास आठ बजे रात को आठ बजे होगी, तो कल की क्लास में जुड़ना ना भूलिएगा। तो आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। और वीडियो क्लास में बस इतना ही कहना चाहूँगा कि आप लोग जैसे अपना प्यार और सपोर्ट बनाए हैं, आप ऐसे ही दोस्तों अपना प्यार और सपोर्ट निरंतर बनाए रखें। तो चलिए दोस्तों आज की क्लास को यहीं तक रखेंगे और हम आप लोगों से नेक्स्ट मुलाकात करेंगे दोस्तों कल की क्लास में, जहां पे हम चर्चा करने वाले हैं भारत में प्रथम पुरुष के बारे में। तो चलिए दोस्तों क्लास कैसी लगी तो वीडियो तो बताइएगा कमेंट बॉक्स में, और वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और जो लोग दोस्तों हमारी इस क्लास में इस वीडियो को दोस्तों पहली बार देख रहे हो, पहली बार दोस्तों इस क्लास पर विजिट किए हो, तो आप चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन जरूर कर लें, ताकि दोस्तों आपको आने वाली ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ का नोटिफिकेशन समय पर मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी प्यारे दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।